हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? देखिए फाइनली एसएससी ने सीजीएल 2019 के टीयर थ्री का रिजल्ट अनाउंस कर दिया। आप सभी ने देख लिया होगा, I hope, मैं आशा करता हूँ ऐसा, और आप सभी का सिलेक्शन हो भी गया होगा जो भी ये वीडियो देख रहे हैं सीजीएल 2019 वाले। बाकी अगर आप अभी तक नहीं देखें तो मैंने टेलीग्राम पर डाल दिया है रिजल्ट वगैरह, पूरी पीडीएफ वगैरह डाल दी है, और सीएचएसएल का रिजल्ट आया वो भी डाल दिया है। तो आज कितनी कट ऑफ इतनी हाई गई है उसके ऊपर बात करेंगे, एकदम आउट ऑफ द वर्ल्ड गई है। नंबर कब आएंगे इसके सब के बारे में पूरी कंप्लीट एनालिसिस करेंगे और पूरी बात करी जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों टाइम वेस्ट के बिना। छोटी सी इन्फो है, अगर आप मुझसे कनेक्ट करना चाहते हैं Sedulous Chaudhary से आप सर्च कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे अगर कुछ पर्सनली पूछना है, और टेलीग्राम पे तो है ही, एसएससी रिलेटेड इन्फो वगैरह वहाँ पे आपको मिल जाएगी, जितने भी आते हैं अपडेट वगैरह मैं हर चीज़ डालते रहता हूँ अलग अलग एग्जाम्स के, और यूट्यूब पे तो आप देख ही रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो टाइम वेस्ट के बिना स्टार्ट करते हैं। देखिए SSCCGL2019 का टीयर थ्री का रिजल्ट आया, और जो है इन्होंने अनाउंस किया, उन्होंने बोला कि इस दिन में इतने इतने बच्चों का हुआ, जिसमें लगभग चवालीस हज़ार कह सकते हैं अप्रॉक्स शॉर्ट लिस्ट किए गए थे टीयर थ्री के पेपर के वैल्यूएशन के लिए। अब जो बच्चे हैं उनकी तीन लिस्ट बनाई गई हैं, तीनों tier one, tier two, tier three के बेसिस पे, जिसमें सीपीटी और डीएसटी के लिए वो अपीयर होंगे। ठीक है, ये सब बोला गया है, और जो भी इसमें नहीं होंगे अपीयर वो एलिजिबल नहीं होंगे आगे उन सब पोस्टों के लिए। सीपीटी मैंडेटरी नहीं होता, वो आप सबको पता ही होगा। जिसमें पहले से ही पता था यूआर के लिए तीस परसेंट क्वालिफाइंग होता है टीयर थ्री में, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पच्चीस है, और एससी एसटी या अदर कैटेगरी के लिए बीस परसेंट है। ये I hope आपको सबको पता ही होगा। आगे बात करते हैं आगे क्या है। तो जो कट ऑफ गई है, जो आप आ, इसकी tier one, tier two, tier three के मार्क्स पे जो शॉर्ट लिस्ट हुए उनकी कट ऑफ की लिस्ट है, list one, list two, list three और list four. List one assistant audit officer के लिए है, लिस्ट टू जेएसओ के लिए है, लिस्ट थ्री जो जिन भी पोस्टों के लिए सीपीटी चाहिए वो है, और लिस्ट फोर डीईएसटी के लिए है। ठीक है, तो और धीरे धीरे बात करते जा रहे हैं। तो ये चारों लिस्ट हैं और चारों की चारों लिस्ट मैंने टेलीग्राम पर डाल दी, अपना रिजल्ट जरूर चेक करिएगा। ठीक है, कट ऑफ और जो भी टीयर थ्री का बेस है इसी के बेस पर स्किल टेस्ट और डीवी दोनों के लिए आप क्वालिफाई हैं। जो कट ऑफ गई है एओ के लिए बात कर रहे हैं अभी, असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, उसमें जनरल की आप देखेंगे ये सात सौ दस गई है, ये नौ सौ में से गई है दोस्तों। ठीक है, ध्यान रखना। और जो कैंडिडेट अवेलेबल हैं ओनली चार सौ चवालीस कैंडिडेट यूआर के अवेलेबल हैं। ठीक है, आप ईडब्ल्यूएस के देखोगे फाइव फिफ्टी नाइन गई है, ओबीसी की पाँच सौ दस गई है, एसटी की चार सौ इकतीस गई है और एससी की फोर एट्टी टू गई है। और कैंडिडेट अवेलेबल है आप यहाँ देख सकते हो, जिसमें सबसे ज़्यादा कैंडिडेट अवेलेबल है ओबीसी के एट ट्वेंटी फाइव, और टोटल बाईस सौ के आसपास बच्चे क्वालिफाई किए हैं असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए। इसके अलावा एक और चीज़ है कि यूआर स्टैंडर्ड्स पे अपनी अपनी कैटेगरी में इन एडिशन इन सब के अलावा चालीस एससी के बच्चों ने यूआर स्टैंडर्ड पर क्वालिफाई किया, सात एसटी के ने किया, तीन सौ तिरपन ओबीसी के ने किया और वन सिक्सटी फाइव ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट ने क्वालिफाई किया। इसके अलावा एक ओएच के कैंडिडेट ने भी यूआर के, के नंबर्स पे क्वालिफाई किया, मतलब वो यूआर की सीट्स के लिए लड़ रहे हैं।
लिस्ट टू की बात करें, जहाँ पे जेएसओ की और स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर की बात की जाए तो इसमें जो यूआर का कट ऑफ़ गया है, आप 536 देखेंगे और कैंडिडेट अवेलेबल है सिर्फ़ 307। इस बार तो शायद वैकेंसीज भी खाली रह जाएँ जेएसओ के लिए, ऐसा लग रहा है। ईडब्ल्यूएस का 503 गया है, यूआर का 536 गया। अब ये देखिए, ये भी 900 में से है, इतना कम कट ऑफ़ गया, सबसे कम इन्हीं का गया। ओबीसी का 480 गया केवल, एसटी का 404 और एससी का 417। और वैकेंसीज इतनी ज़्यादा है जिसकी कोई हद नहीं, बहुत ज़्यादा वैकेंसीज हैं। तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जिनका भी ये हो गया है उनके सिलेक्शन के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं जो भी अभी तक क्लियर कर गए हैं इसमें। इसके अलावा यूआर कैंडिडेट इस कट ऑफ़ पे इतने इतने बच्चों ने हर एक कैटेगरी के, जिसमें पाँच सौ अठासी ओबीसी के, तीन सौ पचास ईडब्ल्यूएस के, ये सबने यूआर स्टैंडर्ड पे क्वालिफाई किया। अब बात आते हैं मैन, जो हमारी हर एक पोस्ट के लिए है सारी लिस्ट थ्री, जिसमें सारी पोस्ट हैं जो सीपीटी के लिए रिक्वायर हैं, और इसी के कैंडिडेट होंगे जो फाइनल सिलेक्शन सब पे ले जाएँगे, क्योंकि डीएसटी कैंडिडेट जो होते हैं उनके साथ वो बहुत बुरा होता है कि उनके लिए बचती ही नहीं, छोड़ते ही नहीं बच्चे ये वाली सीटें। तो इसमें जो कट ऑफ़ गई आप देखोगे स्काई रॉकेटेड गई 624। आज तक कभी भी इतिहास में मैंने इतनी हाई कट ऑफ़ नहीं सुनी, कभी भी नहीं सुनी कि 700 में से 624 कट ऑफ़ जाए। हालाँकि नॉर्मलाइजेशन और नॉर्मलाइजेशन ने इतना भसड़ मचाई है, ये पक्का है, बहुत ज़्यादा भसड़ मचाई है और बहुत इधर से उधर चीज़ें हुई हैं, जो भी हुई हैं पंद्रह सोलह अठारह जिधर पे जैसे हुआ हो, तो बहुत इधर उधर ऊपर नॉर्मलाइजेशन में ऊपर नीचे नंबर हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। नंबर काफ़ी काफ़ी नंबर बढ़े हैं। यूआर की छः सौ चौबीस पॉइंट टू एट गई है और कैंडिडेट अवेलेबल है तीन हज़ार एक सौ इक्यासी। यूआर की सीट्स और कैंडिडेट अवेलेबल बहुत अच्छा रेशियो है। और इसके ऊपर जब मैं कट ऑफ़ वगैरह की बात करूँगा, सब करूँगा, Cutoffprediction वगैरह वीडियो के लिए लाऊंगा, तब मैं इस पर बात करूंगा इसका क्या इंपॉर्टेंस है कि सिर्फ तीन हज़ार एक सौ इक्यासी बच्चे क्वालिफाई करें, इस बारे में बात करेंगे बाद में, ठीक है। लेकिन इतने ही बच्चे क्वालिफाई किए हैं यूआर पे, ठीक है। ईडब्ल्यूएस में देखोगे तो कट ऑफ़ गई है फाइव नाइन्टी फोर, इससे थोड़ी कम गई है, और ओबीसी की गई है five ninety three point seven, मतलब ये ओबीसी और ईडब्ल्यूएस पास पास में गए। एसटी का 525 गया, एससी का 547 गया। और कैंडिडेट अवेलेबल आप देखोगे सबसे ज़्यादा कैंडिडेट अवेलेबल है ओबीसी के यहाँ पे भी, लगभग साढ़े चार हज़ार से भी ऊपर कैंडिडेट अवेलेबल है, चार हज़ार सात सौ पचपन। ईडब्ल्यूएस के दो हज़ार दो सौ तिरासी कैंडिडेट अवेलेबल हैं। और बाकी की कैटेगरी के आप ये कट ऑफ़ वगैरह आप देख सकते हैं, पीडब्ल्यूडी वगैरह के, इन सबके। टोटल जो कैंडिडेट हमारे पास हैं वो चौदह हज़ार अप्रॉक्स चौदह हज़ार बच्चे हैं you are total जितने भी सारी कैटेगरी के मिला के, जो अभी डीवी और स्किल टेस्ट के लिए जाएंगे। ये लिस्ट थ्री की बात कर रहा हूँ, लिस्ट टू और लिस्ट वन के और ऐड, आप ऐड, ऐड कर लें उस हिसाब से, ठीक है। अब बात आप करते हैं आ, आ, उसमें ही, तो जो you are standard पर क्वालिफाई करें लिस्ट थ्री में, उसमें 958 ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट क्वालिफाई करें और साढ़े सोलह सौ, सोलह सौ बावन ओबीसी के बच्चे हैं जो you are standards पे फाइट कर रहे हैं अभी, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं इतने इतने बच्चे you are standards पे। अब इसका आप मीनिंग आप अपने आप समझ जाएं कि लगभग हज़ार के आसपास तो ये भी हैं और लगभग साढ़े सोलह सौ ओबीसी के भी हैं। तो लिस्ट थ्री के जो ये हैं सीपीटी के लिए अच्छी फाइट है। इसके अलावा डीईएसटी जो टीयर थ्री के मतलब जिनकी सिर्फ टाइपिंग होती है, आपको पता है होगा, और इसकी जो कट ऑफ गई है यूआर की 605 गई है, ईडब्ल्यूएस की 562 गई है, ओबीसी की 559, एसटी की 491 और एससी की ये गई है। और कैंडिडेट अवेलेबल आप देखेंगे यूआर के इतने हैं, E W S S C S T O B C के यहाँ पर लगभग दस हज़ार के आसपास टोटल सत्ताईस हज़ार हैं और इनमें से शायद ही किसी के लिए सीट बचे। मेरी पूरी संभव वो है बट फैक्ट यही है कि जो बच्चे ये हैं, इनके बाद ये चौदह हज़ार के बाद कहाँ इतनी चौदह हज़ार सीट भी नहीं है, ये छोड़ेगा कोई बच्चा जो इन लगभग सत्ताईस हज़ार को कुछ मिलेगा। तो रेयर ये कोई इसमें ले पाए, फैक्ट यही है। और बाकी सीपीटी के रिगार्डिंग क्या क्या होगा, कैसे कैसे होगा, वो पूरा बता दूंगा। डीएसटी के रिगार्डिंग क्या कैसे क्या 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 होगा, वो भी बहुत जल्दी लेके हाजिर हो जाऊँ। पूरी इन्फॉर्मेशन कल तक अवेलेबल आपके पास कर दी जाएगी, कैसे करें क्या करें वो सब, ठीक है। आप बात करते हैं और आगे की। अब इन्होंने क्या बोला है, ये वही सब है जो डीएसटी के लिए इतने इतने पर क्वालिफाई किए हैं ये सब। अब इसमें बात यह है कि जो कैंडिडेट क्वालिफाई करें उनका स्किल टेस्ट ये होगा। दूसरी बात यह है कि सीपीटी के लिए बुलाए जाएंगे, लेकिन अभी सीपीटी की इन्होंने कहीं पे डेट वगैरह नहीं दी है, कहीं पे भी यहाँ पे नहीं दी गई है, कहीं पे भी ये देख सकते हैं आप, कहीं पे भी सीपीटी की कोई डेट नहीं दी गई है। इसमें जो बोली गई है इसके बेसिस पे है, लिस्ट वन और लिस्ट टू में जो कैंडिडेट हैं उनका सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इसके बाद डायरेक्ट कुछ नहीं करना। जिनका लिस्ट वन और लिस्ट टू में है वो सीधा डीवी के लिए जाएंगे, जो लिस्ट थ्री में है वो सीपीटी के और फिर डी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे, और जो लिस्ट फोर है वो डीएसटी और फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा अब इन्होंने बोला है कि बहुत जल्दी ही इन ड्यू कोर्स हम बताएंगे कि कब आपके सीपीटी और डीएसटी और ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, बट चांसेस हैं कि बहुत जल्दी आ, आपका हो जाए, लगभग लगभग एक महीने, लगभग एक से डेढ़ महीने में आपका शायद सीपीटी और ये वगैरह हो जाएंगे एक से डेढ़ महीने में। तो आप मान लीजिए अगस्त फर्स्ट वीक के आसपास आपके ये पक्का हो जाएंगे सीपीटी वगैरह और ये सब, ठीक है। इसके अलावा एक जो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि 9 जुलाई को मार्क्स डिक्लेयर करे जाएंगे। तो अभी रिजल्ट देख लीजिए, खुश रहिए, नंबर आप 9 जुलाई से 31 जुलाई तक ही देख पाएंगे। तो अगस्त में आपके आसपास आपके डीवी वो सीपीटी वगैरह स्टार्ट होंगे, उसके फिर कुछ दिन बाद डीवी वगैरह होगा, तो वो जैसे ही होगा वो एसएससी बता देगी और इसके रिगार्डिंग आरटीआई वगैरह भी डाल दी जाएगी और जैसे भी कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी तो वो बताई जाएगी। इसके अलावा जो आप जानना चाहते हैं कि हाँ भैया आपका क्या रहा, मेरा रिजल्ट क्या हुआ, तो भाई मेरा क्लियर हो गया है और अब देखते हैं क्या होता है आगे प्रोसेस वगैरह। मेरा क्लियर हो गया वैसे, और डीवी का या सीपीटी का वेट करना है मुझे कब तक क्या होता है। बाकी आपका कोई डाउट क्वेरी हो आप जरूर पूछिएगा कमेंट सेक्शन में, टेलीग्राम पे पूछिएगा, इंस्टाग्राम पे पूछिएगा, कहीं पे भी कनेक्ट करिएगा और जरूर पूछिएगा, ठीक है दोस्तों। जल्दी बहुत नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और जहाँ पे मैं सीपीटी और डीएसटी वगैरह नेक्स्ट स्टेज के बारे में पूरा बताऊंगा। तो मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्दी, तब तक टाटा बाय बाय, जय हिंद, शुभ रात्रि।